So hello everyone, I welcome you all to U I S. So एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है प्रीलिम्स से रिलेटेड, और अगर देखा जाए तो ये प्रीलिम्स में बहुत अच्छा प्रश्न इसमें फ्रेम हो सकता है और ये बेसिकली देखा जाए तो रिलेटेड है about this Durgavati tiger reserve. तो मध्य प्रदेश की जो वाइल्ड लाइफ बोर्ड है रिसेंटली उसने अप्रूव किया है creation of Durgavati tiger reserve को। अब ऑल्दो इसको जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है उसके द्वारा अप्रूवल होगा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर, क्योंकि लेटेस्ट tiger reserve हो जाता है। दुर्गावती जो tiger reserve है उसके जोग्राफिकल एस्पेक्ट भी थोड़ा पता होना चाहिए। ये जो DURGAVATI TIGER RESERVE basically create क्यों किया गया है इसके पीछे भी जानना जरूरी है। And then also we should know about the Ken Betwa river linkage project. So ये जो ken betwa रिवर का लिंकेज प्रोजेक्ट है इसकी वजह से panna tiger reserve का काफ़ी जो हिस्सा है, we can say almost quarter जो हिस्सा है वो सबमर्ज हो रहा है। अगर वो सबमर्ज होगा तो काफ़ी सारी जो वाइल्ड लाइफ है वो भी उससे इम्पैक्ट होगी और वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी इम्पैक्ट होगी। और इस वजह से इस tiger reserve को, दुर्गावती जो tiger reserve है इसको क्रिएट किया जा रहा है। ये कॉरिडोर के रूप में काम करेगी और मध्य प्रदेश के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जैसे नरसिंहपुर है, दमोह है, सागर डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे जो टाइगर्स हैं इस कॉरिडोर का इस्तेमाल करके मूव कर सकते हैं। तो एक प्रकार से ग्रीन कॉरिडोर है लिंकिंग पीटीआर मतलब panna tiger reserve with Durgavati, ये भी आपका डेवलप किया जाएगा जिससे कि ईजिली panna tiger reserve से कॉरिडोर के माध्यम से DURGAVATI TIGER RESERVE तक आपका मूव किया जाए। अब देखा जाए तो क्योंकि बेसिकली जो रिवर्स हैं उनका लिंकेज प्रोजेक्ट काफ़ी समय से प्रपोज्ड भी है और ken betwa का अगर देखा जाए तो बहुत समय से जो आ, ये वी कैन से कि रिवर लिंकेज काफ़ी समय से प्रपोज्ड है। तो ये रिवर केन है, जैसे ये आपका इधर मध्य प्रदेश हो गया और ये बुंदेलखंड का इलाका है, ये आपका बांदा उत्तर प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट, हमीरपुर, झांसी, ये सब एरियाज़ हैं। और यहाँ से ये रिवर जो बह रही है ये केन है। केन बेसिकली देखोगे तो ये ऊपर साइड जो रिवर बह रही है यमुना, इसकी ट्रिब्यूटरी है। तो केन रिवर आके ऐसे यमुना से जुड़ रही है और यहाँ पे ये पन्ना लोकेटेड है और यहीं पन्ना के पास में ये पन्ना है और यहीं पे panna tiger reserve भी है मध्य प्रदेश के अंदर। यहाँ से अगर देखा जाए तो ये कैनाल बनाई जा रही है, इस तरीके से कैनाल के माध्यम से बेतवा से लिंक किया जाएगा। सो ken betwa जो प्रोजेक्ट लिंकेज प्रोजेक्ट है, यहाँ पे जो केन रिवर के अंदर ज़्यादा पानी होता है, सरप्लस वाटर है, वो बेतवा बेसिन में ट्रांसफ़र किया जाएगा, जिसके माध्यम से ये जो बेतवा रिवर है इससे जो बुंदेलखंड का रीजन है जहाँ पानी की काफ़ी अधिक आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती है, चाहे इरीगेशन के लिए हो, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए हो, तो वो नीड को पूरा किया जा सकता है। लगभग 230 किलोमीटर कंक्रीट कैनाल ये आपका जैसे झांसी, बांदा, महोबा डिस्ट्रिक्ट जो यूपी का, टीकमगढ़, पन्ना, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश, इन सारे जगहों से कैनाल आपकी गुजरेगी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये इस तरह यहाँ जो सरप्लस पानी है, ये सरप्लस पानी बेसिकली इस कैनाल के माध्यम से बेतवा रिवर में ट्रांसफ़र किया जाएगा। अब जब ये ट्रांसफ़र किया जाएगा, जैसे अब इसमें भी आप देख सकते हो कि ये लिंक कैनाल है, this is Betwa and this is Panna, और यहाँ से ये जब लिंक किया जाएगा तो कुछ जो एरिया है, जो भी स्ट्रक्चर, क्योंकि यहाँ एक डैम भी बनेगा, आगे डिस्कस करेंगे उस डैम का नाम क्या है, तो यहाँ पे एक जो डैम बनेगा उस डैम की वजह से कुछ जो हिस्सा, लगभग एक तिहाई हिस्सा panna tiger reserve का डूब जाएगा। अब यहाँ पे ये है कि उस panna tiger reserve, वो एक tiger reserve, वहाँ टाइगर भी हैं, अब उनका मूवमेंट भी होता है अगर वहाँ पे काफ़ी सारे अगर पानी है, क्योंकि देखो टाइगर एक ऐसा जीव है जो अपना एरिया मार्क करता है, उस एरिया को जहाँ पे एक टाइगर मार्क करेगा, अगर दूसरा टाइगर वहाँ पे आ जाए तो फिर उनके बीच बहुत अधिक कन्फ्लिक्ट होता है, उनका एरिया मार्क होता है, उनकी टेरिटरी मार्क होती है। सो, अगर टेरिटरी में रिडक्शन है सो एनिमल एनिमल कन्फ्लिक्ट भी हो सकता है, एक टाइगर से दूसरे टाइगर का कन्फ्लिक्ट भी काफ़ी हद तक बढ़ सकता है और दूसरी बायोडाइवर्सिटी भी अफेक्ट होगी। तो एटलीस्ट टाइगर के लिए तो एक अल्टरनेटिव चाहिए, इसलिए दुर्गावती टाइगर जो रिजर्व है वो डिक्लेयर करने की बात आपकी की गई है। तो ये पन्ना है और ये जो जोग्राफिकल लोकेशन है वो हमें याद रखना है। ken betwa लिंक प्रोजेक्ट की बात करें तो इसमें खासतौर से एक डैम भी बनाया जा रहा है जिसका नाम दाउधान डैम है, और ये डैम और एक कैनाल बना के जो लिंकेज है वो इस्टेब्लिश किया जाएगा, केन से बेतवा को आपका लिंक किया जाएगा दो फेस में। पहले तो ये डैम बनेगा दौधाम डैम कॉम्प्लेक्स, तो ये आपको याद रखना है, इसमें काफ़ी सारे टनल्स और ये सब पावर हाउसेस बनेंगे। फिर एक लोअर और डैम बनेगा, बीना कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट बनेगा, कोथा बैराज बनेगा। तो ये दो फेसेस के अंदर आपका डेवलप किया जाएगा, जिसके माध्यम से जो केन है, केन से कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश की जाएगी through these project to Betwa, Betwa में, और ये डैम्स के माध्यम में पानी स्टोर होगा और पानी को फिर कैनाल के माध्यम से आपका ट्रांसफर किया जाएगा। सिग्निफिकेंस जैसा अभी हमने देखा कि इसका जो सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस यही है कि वाटर स्टार्व्ड बुंदेलखंड का इलाका जहाँ पानी की कमी काफ़ी कमी रहती है कई सारे डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के, तो वहाँ पे पानी का अच्छा जो सप्लाई है डिफरेंट पर्पज़ के लिए, चाहे irrigation, drinking purpose, agriculture activities के लिए आपका रहेगा। काफ़ी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी, इको टूरिज्म जनरेट होगा, वहाँ भी यूथ के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि वहाँ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी नहीं थी तो बहुत सारे यूथ वहाँ से माइग्रेट करके भी जाते हैं। Unacademy में आप मुझसे जुड़ सकते हैं, Unacademy डॉट कॉम में जाओ, U P S C C S C select करो, कोड डाल दो S P L I V और जुड़ सकते हैं। इसमें आप करंट अफेयर्स के लिए, science and technology के कोर्सेज के लिए मुझसे जुड़ सकते हैं। और देखो Unacademy से जब आप जुड़ते हैं तो सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेज आप एक्सेस कर सकते हैं, मतलब आपको अलग से कोर्सेज नहीं लेने। जब आप Unacademy से वन ईयर टू ईयर्स के लिए जुड़ते हैं तो आप मेरा कोर्स तो देख ही सकते हैं, साथ में पॉलिटी, हिस्ट्री, geography, इकोनॉमी, दूसरे सब्जेक्ट्स कोर्सेज भी, बैच कोर्सेज, सब कुछ आपके लिए फ्री होता है। तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, मिस नहीं करना है और जल्द से जल्द आप ज्वाइन करके अगर तेईस चौबीस पच्चीस की तैयारी कर रहे हैं अपने प्रिपरेशन के मोमेंटम को मेंटेन करें। Thank you everyone, thank you.